हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आप अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari Job 24 में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले MDSU university exam form 2023 के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, MDSU university ने फर्स्ट ईयर और यहाँ पर फाइनल के यहाँ पर एग्जाम फॉर्म पहले ही स्टार्ट कर दिए गए थे और उसकी अंतिम तिथि भी लगभग निकल चुकी है और उसकी Last Date को एक्सटेंड भी कर दिया गया था। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो सेकेंड ईयर के जो एग्जाम है फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, जो फ्रेंड्स आज से इसके ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में कम्प्लीटली बात करने वाले हैं, जिसमें आपको यहाँ पर B A, B S C, B com, B C A, इसके अलावा अन्य कोर्सेज भी हैं, उनकी भी यहाँ पर फॉर्म स्टार्ट कर दिए गए हैं। इसकी फॉर्म की अंतिम जो fees है, क्या fees रहने वाली है, B A, B S C, B com अलग अलग fees यहाँ पर रखी गई हैं, तो उनकी fees क्या रहने वाली है, आपके फॉर्म भरने की जो अंतिम तारीख है वो क्या रखी गई है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। और इसके साथ आप यहाँ पर इनके लिए फॉर्म के लिए अप्लाई कर सक कैसे कर सकते हैं, एग्जाम फॉर्म कैसे भर सकते हैं, इस पर भी मैं आपको छोटी सी जानकारी इस वीडियो में उपलब्ध करवाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में कंप्लीट बनी रहेगा और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको MDSU university से रिगार्डिंग हर एक प्रकार की ऑफिशियल अपडेट्स लगातार मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं ये इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है, जिसमें आपकी fees के बारे में बताया गया है। यहाँ पर देखते हैं 3 जनवरी 2023 की डेट में यहाँ पर जारी किया गया है विश्वविद्यालय की मुख्य परीक्षा 2023 के संबंध में, जिसमें नियमित पूर्व छात्र और स्वयं पार्टी यानी कि आपको रेगुलर और ई एक्स स्टूडेंट और नॉन कॉलेज वाले कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं आपकी जो fees है, fees के बारे में। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, कक्षा यहाँ पर देखते हैं नियमित और पूर्व छात्र स्वयं पार्टी छात्र में, जिसमें स्नातक परीक्षा यानी कि पीजी होती है, सॉरी फ्रेंड्स यूजी होती हैं, यूजी कोर्सेज होती हैं, जिसमें पास ऑनर्स द्वितीय पार्ट का यहाँ पर जारी किया गया है डेट, जिसमें यहाँ पर देखते हैं BA, Bcom, BSc, BSc गृह विज्ञान और बीएससी IT natural naturopathy और बायोटेक या फिर बीसीए, इन कोर्सेज का यहाँ पर जो एग्जाम फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं, जिसमें बिना विलंब यानी कि आपकी कोई भी एक्स्ट्रा fees नहीं लगेगी, जो fees तय की गई है वही fees रहने वाले हैं। और fees की डिटेल्स वाले वीडियो में आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करवाऊंगा। इस वीडियो में इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में ही बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर से 4 जनवरी से लेकर 10 जनवरी तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे, कोई भी fees आपको एक्स्ट्रा fees जमा नहीं करवानी होगी। यानी कि यदि आपके बारह जो बारह सौ रुपये fees लगती है तो बारह सौ रुपये ही fees आपके यहाँ पर लगेगी। और इसके बाद 10 तारीख के बाद आप यहाँ पर जमा करवाते हैं तो यानी ग्यारह, ग्यारह जनवरी से लेकर 14 जनवरी तक बीस आप यहाँ पर fees जमा करवाते हैं तो इसमें जैसे कि आपकी fees यदि बारह सौ रुपये है तो इसमें प्लस सौ रुपये और भी ऐड यहाँ पर कर दिए जाएंगे, यानी कि आपको यहाँ पर 11 से लेकर 14 जनवरी तक fees जमा करवाएंगे तो तेरह सौ रुपये आपकी fees लगेगी।
इसी तरह से आपको यहाँ पर डबल पीस लगने वाले हैं। यदि आप 15 तारीख के बाद से लेकर 18 जनवरी 2023 के बीच में फीस जमा करवाते हैं तो ये जो सौ रुपये हैं इसका डबल पीस हो जाएगा, यानी कि जहाँ पर लेस्ट पीस आपके सौ रुपये लगने वाली थी उसके डबल दो यानी कि दो सौ रुपये आपकी लगेगी। आपकी यहाँ पर मेन फीस कितनी है बारह सौ रुपये, और यहाँ पर डबल पीस कितनी हो जाएगी दो सौ रुपये इसमें ऐड हो जाएंगे, यानी कि आपके टोटल आपको यहाँ पर लेट से लेट यानी कि अठारह तारीख कि पंद्रह तारीख के बाद आप जमा करवाएंगे तो चौदह सौ रुपये आपको फीस जमा करवानी होगी। तो ये तो हो गई आपको लेट फीस के बारे में, ठीक है। तो ये वाले कोर्सेज वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट last date रहने वाली है अठारह जनवरी, ठीक है। तो मैं चाहूँगा कि आपको यहाँ पर देखते हैं दस जनवरी से पहले पहले आपको अप्लाई कर लेना है। आपको छः दिन का टाइम आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देखते हैं उपरोक्त वर्णित परीक्षा में प्रिंटेड आवेदन पत्र यानी कि आपको हार्ड कॉपी जमा करवानी होगी दो प्रतियों में, यानी कि आप जो फॉर्म भरेंगे एग्जाम फॉर्म उसको प्रिंट आउट निकाल लेना है और वो आपको कॉलेज में जाकर जमा करवाने होंगे, ठीक है। और ये फीस की डिटेल्स आपको वहाँ पर जमा करवानी होगी, जिसकी यहाँ पर देखते हैं ग्यारह एक दो हज़ार तेईस तक आप यहाँ पर जमा करवा सकते हैं, Last Date है। और लेट फीस भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी सोलह जनवरी, उसके बाद लास्ट लेट फीस है उन्नीस जनवरी, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पर जो आपके लिए नहीं है, ठीक है, ये कॉलेज वाले यूनिवर्सिटी वाले कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। अब बात करते हैं आपको फॉर्म भरने के बाद कॉलेज में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करवाने होंगे। यहाँ पर देख सकते हैं वांछित दस्तावेज में, जिसमें आपको परीक्षा आवेदन पत्र, आप जो फॉर्म भरेंगे वो फॉर्म का आपको यहाँ पर जमा करवाने होंगे, उसकी दो प्रति आपको लेना है, दो फोटोकॉपी आपको करवानी होगी, ठीक है। इसके बाद नामांकन यानी कि यानी कि आपकी जो एडमिशन करवाया है वो एडमिशन फीस, उस साथ में आपको पात्रता पत्र की हार्ड कॉपी यानी कि आपकी मार्कशीट, जैसे कि आप यहाँ पर सेकेंड ईयर का भर रहे हैं तो आपको फर्स्ट ईयर की मार्कशीट की जरूरत जरूरत पड़ने वाले पड़ेगी, ठीक है, उसकी आपको अंक तालिका लगानी होगी मार्कशीट, ठीक है, ये आपको यहाँ पर जमा करवानी होगी। आवश्यकता पड़ने पर आपके एड्रेस प्रूफ के लिए आपका आधार कार्ड भी मांगा जा सकता है, वो भी आपको साथ में लेकर जाना है। लेकिन ये तो मैंने आपको ज़रूरत, ये तो आपको जमा करवाना ही होगा, साथ में लेकर जाना ही होगा। आपका एग्जाम फॉर्म की कॉपी, एक आपको यहाँ पर एडमिशन स्लिप और साथ में आपकी सेकेंड, यदि सेकेंड ईयर का भरें तो फर्स्ट ईयर की आपको मार्कशीट आपको लेकर जानी होगी, ठीक है। ये तीन डॉक्यूमेंट्स तो अनिवार्य हैं, ठीक है। और इसके बाद महाविद्यालय में आपको यहाँ पर पूरी अपडेट यहाँ पर दी गई है। आवंटित आपके जो महाविद्यालय है, जैसे आपका टोंक है, टोंक के जो जितने भी सेंटर हैं वहाँ पर आपको दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और इसके बारे में बात करते हैं। और यहाँ पर नोट्स में आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी गई है, जिसमें दो हज़ार बाईस तेईस हेतु विज्ञान संकाय की बीएससी पार्ट प्रथम, द्वितीय, तृतीय स्वयं पार्टी अभ्यर्थी परीक्षा आवेदन नहीं कर सकेंगे, ठीक है। यानी कि जो स्वयं पार्टी है, स्वयं पार्टी यानी कि नॉन कॉलेज वाले जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर दो हज़ार बाईस तेईस सेशन वाले सेशन के लिए आप इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे Bsc वाले candidate first year second year third year का, ठीक है, कारण नहीं बताया गया है, ठीक है। और इसके बाद यदि आपने 2022 के एग्जाम में यदि आप सप्लीमेंट्री का एग्जाम फॉर्म आपने भरा है तो उसका रिजल्ट आने के बाद ही आपको फॉर्म भरना है, अन्यथा आपको नहीं भरना है। इसका आपको अलग से मौका आपको यहाँ पर दिया जाएगा, Last Date भी आपको एक्सटेंड की जाएगी, जब आपका रिजल्ट आ जाए तब आपको फॉर्म भरना है, अदर अदरवाइज आपको फॉर्म नहीं भरना है, क्योंकि आपकी एक बार fees जमा करवा देते हो उसके बाद आपकी fees जमा रिफंड नहीं होगी, ठीक है, इसका ध्यान में रखना है। तो सप्लीमेंट्री वाले फॉर्म में आपको रिजल्ट आने के बाद ही फॉर्म भरना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर वे यहाँ पर दे सकते हैं क्वालिफाई अकमूल अंक अंक तालिका डुप्लीकेट जो कि बोर्ड द्वारा जारी की गई है वो जमा करवाए, यानी कि आपका जो फर्स्ट ईयर का जिनका मार्कशीट नहीं आई है तो आपको ऑनलाइन वाली मार्कशीट यहाँ पर अपलोड कॉलेज में यहाँ पर जमा करवा सकते हैं, उसमें कोई भी बाध्यता नहीं है, ठीक है। और भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर देख सकते हैं आरबीएससी बोर्ड, यानी कि आपने राजस्थान राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से आपने पास किया है तो उसके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन आपको यदि आपको जो अदर बोर्ड से आपने पास किया है और यहाँ पर आप एमडीएस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उस तौर पर आपको यहाँ पर ओरिजिनल मार्कशीट जमा करवानी होगी और साथ ही साथ आपको माइग्रेशन भी लेना होगा, जमा करवाना होगा, ठीक है। तो यदि आप एक यूनिवर्सिटी दूसरी यूनिवर्सिटी चेंज करते हैं तो आपको माइग्रेशन की भी ज़रूरत पड़ती है, तो आप यूनिवर्सिटी जाकर लेकर आ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सकते हैं वे सभी अभ्यर्थी जो महर्षि दयानंद यानी कि एमडीएस यूनिवर्सिटी में नामांकित हैं, पहले से आप यहाँ पर एडमिशन ले चुके हैं, और ऐसे अभ्यर्थी जो first year second year तृतीय जो फाइनल हैं, जितनी भी मार्कशीटें हैं वो सभी मार्कशीटें आपको यहाँ पर जमा करवानी होगी फोटो स्टेट करके, ठीक है, यानी कि फोटो कॉपी आपको जमा करवानी होगी, ठीक है। और इसके बाद नियमित अभ्यर्थी हैं जो उसका नामांकन पत्र ऑनलाइन फॉर्म के साथ ही आपको संलग्न करना है, यानी कि एग्जाम फॉर्म भरेंगे उसी समय आपको उसी के साथ साथ डॉक्यूमेंट्स भी बाकी के डॉक्यूमेंट जमा करवाना है। और इसे पूर्व छात्र हैं या फिर स्वयं पार्टी जो नॉन कॉलेज कैंडिडेट हैं वो आपको यहाँ पर उक्त परीक्षा आवेदन के साथ ही आपको डॉक्यूमेंट जमा करवाने होंगे, ठीक है। ये हो गई आपकी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। इसके वीडियो में आपको यहाँ पर कंप्लीट जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है। और आपका जो एग्जाम है, एग्जाम जो पेपर है हिंदी अंग्रेजी दोनों में होने वाला है। लास्ट इन्फॉर्मेशन ये दे, दे रखे हैं कि ऐसे अभ्यर्थी जो नियमित स्वयं पार्टी, ठीक है, पूर्व छात्र जो परीक्षा 2023 की स्नातक परीक्षा में द्वितीय भाग में प्रवेश हो रहे हैं, यानी कि 2nd year में आप यहाँ पर एग्जाम देने जा रहे हैं, तो ऐसे अभ्यर्थी परीक्षा वर्ष 2023 में द्वितीय वर्ष के पाठ्यक्रमानुसार, ठीक है, नया पाठ्यक्रम जारी किया गया है, उसी के अनुसार अन्य अनिवार्य विषयों के साथ पर्यावरण विज्ञान की अनिवार्य विषय की परीक्षा भी प्रवेश होना होगा, ठीक है। यानी कि आपको जब एग्जाम फॉर्म भरेंगे तो पर्यावरण विज्ञान का एक सब्जेक्ट भी होगा, उसको भी आपको सेलेक्ट करना होगा, इसका भी आपका एग्जाम होगा, जो कि फ्रेंड्स 2022 के सेशन में ये सब्जेक्ट नहीं था, नया सब्जेक्ट इसमें जोड़ा गया है, तो इसका भी आपको एग्जाम देना होगा, ठीक है। तो ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवा दी है। और एग्जाम फॉर्म कैसे भरना है इसका प्रोसेस मैंने आपको बताया हुआ है, फर्स्ट ईयर और फाइनल का, जैसे उसका सेम टू सेम प्रोसेस है, लेकिन आपको थोड़ा सा सब्जेक्ट को चेंज करने का ऑप्शन अलग आता है, तो उस वाला वीडियो में आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ऐसा ही। वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स लगातार मिलती रहेगी। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।